हेलो दोस्तों, मैं रजत सचदेवा। दोस्तों, पिछले एक साल में Skill India Portal की जितने भी मैंने वीडियोस बनाए हैं, मुझे उसमें काफ़ी अच्छे फीडबैक मिले हैं। जो वीडियो आज मैं यहाँ पर लेकर आया हूँ वो है कि आप अपने क्लोज प्रोजेक्ट से ट्रेनिंग सेंटर को अपने अप्रूव्ड प्रोजेक्ट में कैसे लिंक करेंगे। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, skill India dot G O V dot in website पे जाना है, लॉगिन पे क्लिक करना है, अपनी टी पी I D और पासवर्ड से आपको लॉगिन पे क्लिक करना है। लॉगिन पे क्लिक करने के बाद आपको my scheme and my program पे जाना है। जैसा कि आप देख पा रहे हैं यहाँ पे दो स्कीम है, एक है फी बेस्ड, एक है नॉन पी एम के वाई। जब आप लॉगिन करेंगे तो हो सकता है कि आपको जो आपकी अप्रूव्ड स्कीम है जिसमें आपने अप्लाई किया वो भी आपको स्कीम यहाँ पर दिखेंगी। तो दोस्तों, जैसे कि मैं देख पा रहा हूँ फी बेस्ड में मैं अंदर जाता हूँ तो यहाँ पर क्लोज प्रोजेक्ट मेरे को दिख रहे हैं। तो क्लोज प्रोजेक्ट से जो आपके क्लोज प्रोजेक्ट के अंदर आपके ट्रेनिंग सेंटर बने हुए हैं, अगर आप उसको रीयूज करना चाहते हैं तो आप वो ट्रेनिंग सेंटर कैसे आप अपने अप्रूव प्रोजेक्ट में उसको लिंक करेंगे। तो दोस्तों, मैं इस वीडियो में आपको बताऊँगा कि अगर आपका ट्रेनिंग सेंटर का स्टेटस इनएक्टिव है, रिन्यूअल पेंडिंग है, प्रोफाइल पेंडिंग है, अप्रूव्ड है या सेंड बैक है, तो आप उसको कैसे अपने अप्रूव्ड प्रोजेक्ट में लिंक करेंगे अपने क्लोज प्रोजेक्ट से। तो दोस्तों, मैं कुछ ट्रेनिंग सेंटर्स हैं जिसको मैं सेलेक्ट कर लेता हूं। तो, तो सबसे पहले मैं एक नोटपैड ओपन कर लेता हूं ताकि मैं आपको समझाने में मुझे आसानी रहे। तो जैसा कि आप देख पा रहे हैं, ट्रेनिंग सेंटर आईडी है फोर सेवन सिक्स फोर फाइव, इसका स्टेटस है अभी अप्रूव्ड, और एक यहाँ पर है रिन्यूअल पेंडिंग, इसको भी कॉपी कर लेते हैं, रिन्यूअल पेंडिंग, और एक ट्रेनिंग सेंटर हम ले लेते हैं क्लो इनएक्टिव का। इनएक्टिव ट्रेनिंग सेंटर भी आपको यहाँ दिख जाएगा। दोस्तों, यहाँ पर कुछ आपके ट्रेनिंग सेंटर होते हैं जो जिसका स्टेटस होता है प्रोफाइल पेंडिंग। प्रोफाइल पेंडिंग मतलब ये वो ट्रेनिंग सेंटर्स होते हैं जिसका ट्रेनिंग पार्टनर ने प्रोफाइल पूरा नहीं करा, मतलब जो मैंडेटरी फील्ड्स होते हैं उसको कभी डाला ही नहीं और इसको अप्रूवल के लिए कभी सबमिट भी नहीं करा। तो प्रोफाइल पेंडिंग ट्रेनिंग सेंटर्स जो होते हैं ये आपके अप्रूव प्रोजेक्ट में लिंक नहीं हो पाएँगे। तो अब मैं बैक पे क्लिक करूंगा। तो जैसा कि आपने देखा कि मैंने अपने जो क्लोज प्रोजेक्ट है यहाँ से जो मैंने ट्रेनिंग सेंटर मैंने पिछले कुछ सालों में बनाए थे, वही ट्रेनिंग सेंटर में अपने अब अपने अप्रूव प्रोजेक्ट जो मेरा रिसेंटली अभी अप्रूव हुआ है प्रोजेक्ट, उसमें मैं आपको लिंक करके दिखाऊंगा। पहले क्या होता था दोस्तों कि सिर्फ आप अप्रूव अपने अगर दो अप्रूव प्रोजेक्ट हैं तो सिर्फ आप उन्हीं ट्रेनिंग सेंटर को लिंक कर पाते थे। अगर कोई इनएक्टिव है या प्रोफाइल पेंडिंग है तो आप उसको लिंक यहाँ पे नहीं कर पाते थे। तो मैं ऐड न्यू ट्रेनिंग सेंटर पे क्लिक करूंगा और यहाँ पर मेरे को एक ऑप्शन दिख रहा है लिंक टीसी का। लिंक टीसी पे क्लिक करने के बाद यहाँ पर आप टीसी आईडी को कॉपी करेंगे तो आपका जो अप्रूव ट्रेनिंग सेंटर है ये देखो, जैसा कि मैं क्लिक कर रहा हूँ, ऐड टीसी पे क्लिक करूँगा और यहाँ पे सबमिट पे क्लिक करूँगा तो मेरे जो 4765 ट्रेनिंग सेंटर है, जैसा कि आप देख पा रहे हैं, वो एज अ अप्रूव्ड यहाँ पे आ गया है। उसी तरीके से एक रिन्यूअल पेंडिंग भी मैं ले लेता हूँ। लिंक टीसी पे आपको क्लिक करना है। ये आपके वो ट्रेनिंग सेंटर है जो आपने कभी क्लोज प्रोजेक्ट में बनाए थे। टू फोर पे क्लिक करेंगे, ऐड पे क्लिक करेंगे, सबमिट पे क्लिक करेंगे, वही सेम स्टेटस के साथ आपका यहाँ पे ट्रेनिंग सेंटर जो है आपका यहाँ पर क्लोज प्रोजेक्ट से अप्रूव्ड प्रोजेक्ट में ट्रांसफर हो गया। तो अब जैसे रिन्यूअल पेंडिंग है तो आपको क्या करना है, एक्शन पे क्लिक करना है, अपडेट डिटेल्स पे क्लिक करना है, जो मैंडेटरी फील्ड्स है वो भरिए, फोटोग्राफ क्लिक कीजिए और उसको अप्रूवल के लिए सबमिट कर दीजिए। उसके बाद जैसा कि एक और मैंने ट्रेनिंग सेंटर लिया, अगर आपका इनएक्टिव ट्रेनिंग सेंटर है क्लोज प्रोजेक्ट में तो उसको भी आप यहाँ लिंक करके ट्रांसफर कर सकते हैं। उसको क्या करना है, यहाँ पर आपने वो ट्रेनिंग सेंटर आपका आ जाएगा, एड टीसी पे क्लिक कीजिए, सबमिट पे क्लिक कीजिए और इनएक्टिव ट्रेनिंग सेंटर आपका यहाँ आ गया। अब आपको क्या करना है, मेक एक्टिव थ्री डॉट्स पे क्लिक करके मेक एक्टिव यहाँ पर आएगा। रिमार्क्स में आप यहाँ का आज का डीटी डाल दीजिएगा, जैसा डेट है 19 फरवरी 2023। इसको सेव एंड सबमिट पे क्लिक करेंगे तो आपका जो ट्रेनिंग सेंटर का स्टेटस है वो भी यहाँ पर अप्रूव्ड हो गया है। तो दोस्तों, इस फंक्शनैलिटी का फायदा ये है कि आपको बार-बार ट्रेनिंग सेंटर बनाने की जरूरत नहीं है। आप अपने जो आपके ट्रेनिंग सेंटर आपने पुराने स्कीम में बनाए थे, वही सेम ट्रेनिंग सेंटर आप अपने नई स्कीम में भी उसको ट्रांसफर कर पा रहे हैं। इससे आपका भी टाइम बच रहा है और जो NSDC में ट्रेनिंग सेंटर्स अप्रूव करते हैं उनका भी टाइम बच रहा है। मुझे उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। Thank you very much.